15.4 सतत शिंखला वाले एलकेनों का नाम करण किसी भी एलकेन वास्तों में किसी भी हाइडरोकार्बन का नाम उसमें उपस्थित कार्बन परमानों की संख्या के आधार पर रखा जाता है किसी भी सतत शिंखला वाले एलकेन के नाम को दो भागों में बाटा जा सकता है पहला भाग मूल या जनक भाग जो दर्शाता है कि इस हाइड्रोकार्बन की सबसे लंबी सतत कार्बन शिंखला में कितने कार्बन है दूसरा भाग अनुलगन जिस से हबे पता चलता है कि हाइड्रोकार्बन के कार्बन परमानों के बीच किस प्रकार का आबंधन है आईए कुछ उधारन लेकर इद नियमों को समझने का प्रयास करते हैं सार निक्रमांक एक एलकेन के लिए यदि N बराबर एक हो अर्थार कार्बन पर्मानों की संख्या एक हो तब मूल भाग मैथ द्वारा दर्शाया जाता है तथा अनुलग्र एन होता है अतह एलकेन का नाम मैथ धन एन बराबर मैथेन होता है यदि N बराबर 2, 3, 4, 5 या 6 हो तब मूल भाग ग्रमशह एत प्रोप, ब्यूट, पैंट या हैक्स द्वारा प्रदर्शित किया जाता है तथा अनुलग्र एन होता है मैथेन, CH4 और एथेन, C2, S6 के अनुसुत्र को ध्यान से देखें इन में CH2-1 का अंतर है अब एथेन, CH3, CH3 और प्रोपेन, CH3, CH2, CH3 की सरचना देखें या इस पस्ट है कि इन दोनों में भी केवल CH2-1 का अंतर है एलकेन श्रिंखला में हम इस प्रकार अनेक निकटम जोडे अगले या पिछले सदस्य के साथ बनाकर उनके अनुसुत्र की जाच कर सकते हैं जैसे प्रोपेन और ब्यूटेन का जोड़ा या ब्यूटेन और पेंटेन या पेंटेन और हेक्जेन प्रतेक बार हम देखते हैं कि जोडों में केवल CH2 का अंतर है योगिकों की वह श्रिंखला जिन में निकटम सदस्य के जोडों में ऐसा सम्बंद हो उस श्रिंखला को सजाती श्रेणी कहते हैं सभी एलकेनों का सामान्य सुत्र CnH2n-2 है जहां N कार्बन के परमाणों की संख्या है और इस परिवार के निकटम क्रमागस सदस्यों के बीच CH2-1 का अंतर है इसलिए हम कह सकते हैं कि एलकेन परिवार एक सजाती श्रेणी है मैथेन और एथेन के अनुभारों की गर्णा कीजिए तथा दोनों सदस्यों के अनुभार में अंदर निकालिए इसी परिकार एथेन प्रोपेन प्रोपेन ब्यूटेन ब्यूटेन पेंटेन और पेंटेन हैक्जेन जोड़ों के अनुभारों के अंतरों की गर्णा कीजिए क्या आपको इस सजाती श्रेणी के सदस्यों के अनुभारों में कोई संबंद दिखाई देता है